जब हौसला बना लिया है ऊंची उड़ान का, फिर देखना फिजूल है कद आसमान का। जय हिंद दोस्तों, मैं Ranveer Chaudhary, retired assistant commandant CRPF, rim defence academy के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, एक बार फिर नई टिप्स के साथ आया हूं आपके हौसलों को आपकी मंजिल तक ले जाने के लिए। जैसा पिछले वीडियो में हमने देखा था कि दौड़ से पहले कैसे हमें बॉडी वार्म अप करना है, उसके बाद में दौड़ कैसे प्रैक्टिस करनी है, 1600 मीटर की स्पेशली मैं बात बता रहा हूँ, और उसमें एक्सरसाइज के बाद बॉडी को कूल डाउन कैसे करना है, तो इस पे अपन पिछले वीडियो में देख चुके हैं। जो बच्चे आज पहली बार चैनल पर हैं, सबका स्वागत करता हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप, और डिस्क्रिप्शन में पहले वाले वीडियो आप लगातार देख सकते हैं। अगर आपको किसी भी डिफेंस की एग्जाम के लिए फिजिकल तैयारी करनी है तो लगातार इस तरह की वीडियो आपको इसी चैनल पर मिलते रहेंगे। आज का जो टॉपिक है अपना, वो दोस्तों फिजिकल से संबंधित अगली कड़ी है, जिसमें हम 1600 मीटर की रनिंग के बाद कौन-कौन सी वो एक्सरसाइज हैं जिनसे हम अपनी स्टेमिना अच्छी बना सकते हैं। तो उसमें सबसे पहली एक्सरसाइज जो आप देख रहे हैं वो है डिप्स लगाना। डिप्स से क्या होता है कि आदमी में थोड़ी सी स्टेमिना ज़्यादा आती है, और इसको सेट्स में लगाना आपको एक बार में आपको जैसे 10 लगा पाते हो कोई बात नहीं, उसके बाद में दोबारा फिर 2 मिनट का रेस्ट करिए और फिर से 8 लगाइए, और उसके बाद फिर 1-2 मिनट का रेस्ट करिए, और रेस्ट में दूसरी एक्सरसाइज करनी है। एक तरह से सेट्स बना के लगानी है, और इस तरह से संख्या लगातार आपको बढ़ाते जाना है डिप्स की। नेक्स्ट जो एक्सरसाइज है दोस्तों, ये एब्डोमिनल है। एब्डोमिनल जिस तरह से आप देख रहे हो, एब्डोमिनल में क्या होगा कि आपका पेट की मांसपेशियां मजबूत होती हैं दोस्तों। दो पार्ट में बटी हुई होती है बॉडी, बॉडी के दो पार्ट हैं, पेट से ऊपर नीचे और पेट से ऊपर अलग। जब तक पेट वाली मांसपेशियां मजबूत नहीं होंगी तब तक बॉडी हमारी फिजिकल की कोई भी एक्सरसाइज अच्छे से नहीं कर पाती है। और इसके बाद तीसरी एक्सरसाइज है दोस्तों, वो आप देख रहे हो कि इसमें एक ही जगह आपको पूरे पैर ऊपर लेने हैं, पैरों को पूरा ऊपर टच, जितना ऊंचा पैर आप ले सकते हो उतना ऊंचा लेना है, फिर पीछे की तरफ भी टच करना है। तो दोनों एक्सरसाइज अलग-अलग हैं और दोनों का भी आपके पैर जो स्टेप्स हैं वो लंबे होते हैं, चाहे आप long jump कर रहे हो, चाहे high jump कर रहे हो, चाहे रनिंग कर रहे हो, दोनों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और दोस्तों लास्ट जो एक्सरसाइज, चौथी एक्सरसाइज आप देख रहे हो, ये सारी एक्सरसाइज रनिंग के बाद करनी है, और इनसे क्या होगा कि आपकी स्टेमिना में काफ़ी अंतर आएगा। दोस्तों एक दिन में कुछ नहीं होता है, लेकिन अगर आप लगातार प्रैक्टिस करते रहते हो, लगातार अगर आप फॉलो करते हो इस चैनल को, तो आप अपनी प्रैक्टिस 1600 मीटर दौड़ हो, चाहे 100 मीटर दौड़ हो, चाहे long jump high jump हो, सब कुछ बहुत अच्छा कर सकते हो, बेटर कर सकते हो। तो आज के लिए।